आची बात है, पार्टी में तो राजनीती में देखो आज से तस साल पहले अरियाना में जो राजनीती थी वो ये थी कि कोई आदमी नया राजनीती में प्रविश करेगा तो वो ये देखेगा कि रुलिंग पार्टी कौन सी है जो शाना है ओता ना अग्मी थोड़ा सा चलाक नहीं कहूंगा शाना तो उस वो फिर निगा मारेगा उसके सामने आएगी कांगरिस दस साल पहले की बताता हूँ कांगरिस में मामला जमता नहीं फिर आएगी वो कौन सी पार्टी है नहीं लोग दल नहीं लो इन लो आएगी फिर उसमें भी मामला नहीं जमेगा फिर चलो मायावती जी की पार्टी बीस पी यहीं से कुछ किस्मत आजमाओ तो दस साल पहले बीजेपी उस सरकल में लास्ट में आती थी तो जिसको नहीं जगे मिलती थी वहीं फिर वो खहता था चलो और नहीं तो बीजेपी सही है ले मैंने तो जहिन के एलेक्शन में देख लिया और मैं आज कह के जा रहा हूँ वो सारा का वोट बैंक अब बीजेपी पार्टी के साथ है और इसी उमीद से के एक नया भारत उसको देखता है बढ़ेगा जो मैं अभी बात वहां भी कह रहा था उसको देखते हुए वो अपना फ्यूचर बविश्य देखता है उसमें कि मेरे लिए भी कोई ना कोई ब्राइट स्पॉट है कोई चमकती चीज है जो मेरे को भी प्राप्त हो सकती है तो एक यह डिवलेपमेंट है इसकी वजह से सब लोग राजनितिक सोच रखने वाले वो यह सोचते है कि अगर पार्ट इसकी मिलाना चाहे तो हमारे को नभी बी जे पी में ही मिलना पसंद करेंगे उडर प्राव बादो बात की मिसाला आपने राजनिती में कायम की और भी आपने अभी एक बात भी बीचमी बोले जान्स पर करेकरण के बीच अगर मुख्या मंतरी बनाया दाथा है तो उनावर रेंगे अनिता नहीं दो ने तो कून आपकी आप सारी अगर कुछ मज़ाक के बात नहीं है सी मज़ागी है राम कुमार शर्मा को तो जाट ना राम कुमार गौतब को तो मैं अब से नहीं वो मेरा क्लास है लुए 1963 में पहली बार उस महापुरुष्टे बेट हुई थी मेरी वो मतलब जाती वादी सोच से गरस्त है ऐसे आदमी के बारे में कुछ कहना आर्टिक्ट नहीं करना मैं तो नहीं समगता थी बाकी जो दुशंत ने उसको डिटो किया कहा इसको तो समाज देख रहा है मेरे को ज़्यादा कहने की जुरूत नहीं उसको दुबारा सोच लेना चाहिए वरना तो मामला उसके लिए गड़बड़ हो सकता है लेकिन मैं ये बात रहुल गांदी इस बात को समझे ना समझे पिक्ष में करते हैं उनको तो किसी ने बताया होगा लेकिन मेरी व्याख्या ये है कि पहली बार इस देश की किसी सरकार ने या इस देश के किसी प्रधान मंद्री ने इस चीज को देखा कि खेती और किसाम ये दो अलग-अलग आइडेंटिटीज है आज तक जो भी होता रहा खेती को बढ़ावा देने के लिए प्रोड़क्शन को प्रोड़क्टिविटी को क्या होता है इस देश को बढ़ाने के लिए ही प्रयास हुए है हमने भी किये हैं चाहे वन ड्रॉप वन और क्रॉप हो चाहे एंशूरेंस हो क्रॉप की चाहे हमने और जो भी अच्छे भी और ये नीम कोटिट यूरिया ये जितने भी इनिशेटिव हैं ये सिर्फ खेत में पैदावार ज्यादा हो एक सो तीस करोड का दिश खाने पीने के फूड ग्रेन के मामले में सेफ सफिशेंट रे ये हमारा एक द्रिश्टी कौन रहा है नरेंद्र भाई मोदी ने इसको अलग से इसकी व्याख्या किये कि ठीक है ये तो जरूरी है लेकिन जो खेती कर रहा है उसकी तरफ भी देख लो मैं आपको एक एक एक्जामपल दे के बताता हूँ मेरे गाउं के पास एक गाउँ है जील जिस दुनिये फैसला उसके तीन दिन बाद जील के लोग मिलने आए और एक कहने लगा जी मेरे पास पांच एकड़ से कम जमीन है लेकिन वो जो जो उसका खाता है उसमें सत्रा आदमियों की एंट्री है किसी के इससे में आट सो गज़ है मेरे परिवार को एक लाग से ज्यादा मिलेगा मतलब जुस आदमी की खेती लाएक जमीन ही छेसो गज़ बची है उसको तो वो छे हजार रुपया बहुत उसके जीवन में एक नई कॉन्फिडेंस एक नया विश्वास पैदा करेगा और ये बड़ी भारी बहानक समझते है आज हरियाना के किसान के सामने उसको किसान तो हम बोल देते हैं लेकिन पूछो तो भाई या कोई खूड बचा है या नहीं बचा है उसको अपनी लड़की की शादी करनी है बच्चों की पढ़ाई की बात है माबाप बिमार हो जाएं तो उनको अच्छी हॉस्पिटल और अच्छे डॉक्टर की जरूर्ट है ये सारी चीज़ें तबी संबह हैं जब हम किसान को उसकी सही हालत से उभारने की कोशिश करें ये आर्थिक विश्मता को नेरो डाउन करने के जो खाई है गरीब और अमीर की उसका एक बड़ा भारी प्रियास है प्रदान मंत्री का अब आप चारीस साल से ओर पी वन रैंक वन पेंशन की बात थी हमने उसको करके दिया और जो समान दर्जा है पेरा मिलिटरी फोर्स का पैंशन है और समानता की चीज़ें वो भी उन्हीं कंडिशन में हैं मैं यह नहीं मैं तो मान के चलता हूं कि हमारे अगर तेरा लाग फौज एक कंडिशन में है तो उसका बैक अप करने वाली जो हमारी पैरा मिलिटरी फॉर्स हैं वो भी उनी समस्चाओं में और उनी एरियाज में हैं जहां कठिन काम है तो लेकिन यह मैं आज के दिन कुछ बो हो तो जब भी हमारा भोशना पत्र त्यार होगा उसमें कौन सी कौन सी चीजें होंगी क्या किन चीजों का संग्यान लिया जाएगा वो बात की बात